ग्रेटर कैलाश विधानसभा, जैसे इस विधानसभा का नाम आपके दिमाग में आता होगा, आपके दिमाग में आती होंगी कुछ ऐसी सड़कें जो बेहद बेहतरीन है, कुछ ऐसी सोसाइटीज़ जहाँ पे पढ़े लिखे लोग रहते हैं और यहाँ पर गंदगी आपको आमतौर पे देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ से आम आदमी पार्टी के विधायक सौरभ भारद्वाज हैं। दिल्ली विधानसभा चुनाव को कवर करते हुए मैं ग्रेटर कैलाश जब पहुँचता हूँ, मैं वैसे हर विधानसभा की कुछ कमियाँ निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि जो सरकारें होंगी, जो वर्तमान की सरकार है, उसको उसकी अकल ठिकाने आ जाए कि भाई साहब हाँ हमसे क्या गलतियाँ हो रही है। क्योंकि अरविंद केजरीवाल साहब जब राजनीति में आए थे तो बड़े बड़े लंबे चौड़े वादे किया करते थे। तो जब मैं इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में पहुंचता हूँ तो मुझे एक चीज़ तो सबसे पहले ये दिखती है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो ये नाले हैं, ठीक है, और ये नाले के ऊपर जो ढक्कन होता है ये किस प्रकार से टूटा और ये शौचालय के बाहर का नाला है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो यही नोटिस करने वाली, और ये कमी आपको आमतौर पे अधिकतर विधानसभाओं में देखने को मिलेगी। और यही कारण है, आपको पता होना चाहिए कि अभी कुछ समय पहले ही जब आप गाजीपुर बॉर्डर के पास जाएंगे, दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर के पास, तो वहीं पर एक बच्ची और एक माँ दोनों डूब करके मर गए थे इसी प्रकार की गलती के कारण। तो ये गलती यहाँ पर आपको दोबारा देखने को मिल जाएगी। और ना केवल इतना, जब मैं यहाँ के शौचालय के बारे में जानकारी निकालने की कोशिश कर रहा था तो आमतौर पे आपके दिमाग में क्या आएगा कि हाँ शौचालय बड़े बेहतरीन होने चाहिए, ऊपर से सौरभ भारद्वाज की कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां पर साफ सफाई की बड़ी बात चलती है। सौरभ भारद्वाज वैसे भी आम आदमी पार्टी के दिग्गज नेता माने जाते हैं। तो जब मैं यहाँ पर पहुंचता हूँ तो आपको देख करके हंसी भी आएगी और कहीं ना कहीं तरस भी आएगा कि हाँ आम आदमी पार्टी जो अपने वादे करती थी वो कुछ ऐसा दिखता है। ये शौचालय चारों तरफ से बंद कर दिया गया है। बंद करने का कोई कारण नहीं पता है क्यों। एमसीडी ने यहाँ पर शौचालय बनाया था, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट ने, और उसके बाद इसके इसके अंदर का हाल देखिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। आपको यहाँ पर एक अच्छा शराब की बोतल भी देखने को मिल जाएगी। और ये देखिए, ये एक शौचालय का हाल है। बनाया किस लिए गया था ये भी एक सवाल है कि बनाया क्यों, अगर इसको बंद ही करना था तो, और अगर बंद ही करना है तो फिर ये इस प्रकार से क्यों पूरी जगह क्यों घेर रखी है, ठीक है। क्योंकि एमसीडी के पास देखिए, एमसीडी के पास अगर आप काम करने के लिए, काम करवाने के लिए जाएंगे या फिर विधायक साहब के पास काम करवाने के लिए जाएंगे तो उनके पास समय और पैसा दोनों नहीं होता है, जो कि आम आदमी पार्टी का अधिकतर बहाना होता है। लेकिन जब आप ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में पहुंचते हैं और आपको देखते हैं कि भाई साहब पैसे की बर्बादी किस प्रकार से की जा रही है, कि पूरा का पूरा शौचालय बना करके उसकी हालत ऐसी कर दी गई है, और उसके आसपास के एरिया का भी हाल आप देखिए जरा बाहर आकर के कि आदमी क्या कहाँ ही जाएगा। जैसे कि नरेंद्र मोदी के जो उन्होंने शौचालय का अपना अभियान चलाया था उसको लेकर के तो अरविंद केजरीवाल ने बड़ा टारगेट किया था और पूरी आम आदमी पार्टी ने ही टारगेट किया था कि अभी भी ये शौचालय की बात कर रहे हैं, इतना समय हो गया हमारे देश को, इनके पास और कोई मुद्दा नहीं है, समय व्यर्थ कर रहे हैं। लेकिन शौचालय, शौचालय के बीच का नाला, और इस पार आप सड़क के देख लीजिए, इस वक्त दोपहर के चार, चार बज रहे हैं, चार बज रहे हैं शायद, हाँ दोपहर के चार बज रहे हैं, और वहां पर आप सोचिए कि एमसीडी ने दोपहर के चार बजे तक ये सामान नहीं उठाया, ठीक है। तो इसमें गलती किसकी दी जाए? विधायक साहब तो कहते हैं कि हाँ भाई साहब हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी अच्छी है, तो ग्रेटर कैलाश का एक हाल ये आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ के लोगों से लोगों से जब मैं बात करने की कोशिश करूंगा तो आप देखिएगा कि किस प्रकार से मुंह मोड़ा जाएगा कि नहीं भाई साहब हम कुछ नहीं बोलेंगे।
भैया आप यहीं पे रेडी लगाते हैं? हाँ भैया, कितने समय से हाल है कुछ बताएंगे?
सर मैं कुछ बता नहीं सकता क्योंकि हम तो पहले उधर लगाते थे अभी लगाई है हमने तो।
मतलब फिर भी कितने समय से, स्टार्टिंग से ही जब आप आए हैं तब से ही ये हाल देख रहे हैं?
नहीं, मैं तो दो तीन महीने से देख रहा हूँ।
दो तीन महीने से। कोई ठीक वीक करने नहीं आया इसको?
नहीं।
साफ सफाई वगैरह? कोई साफ सफाई नहीं,
नहीं तो ये बंद ही पड़ा है तो सफाई का।
बंद ही पड़ा है,
हाँ तो अभी तो बंद पड़ा है।
जानबूझ के बंद किया गया क्या?
ये तो नहीं पता सर।
अच्छा, थाने के बगल का शौचालय है ये, पीछे थाना भी देख सकते हैं आप, थाने के बगल का शौचालय है। और इस प्रकार का हाल अगर आप एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से उम्मीद करते हैं जो कि पौश इलाकों में ख़ास तौर पे गिना जाता है, पौश इलाका जिसको हम कहते हैं, वो आप देखेंगे तो ये हाल आप सोचिए कि पूरी दिल्ली का क्या हाल हो रखा है, ठीक है। और इस प्रकार से ना केवल यहाँ से घेरा गया, पीछे से भी आप देखेंगे तो पूरा का पूरा यहाँ पर मलबा इकट्ठा करने के लिए ये इस तरफ से भी घेरा हुआ है। दिखाइए, आप सोचेंगे कि मैंने एक साइड की एंट्री गेट दिखा दी और दूसरी साइड की नहीं दिखाई, तो ये यहाँ से भी देख लीजिए कि शौचालय को पूरा घेर रखा है उसके आसपास में, ताकि उसमें मलबा डाला जा सके, कोई उपयोग करे ना करे। कब से है चाचा ये शौचालय का हाल?
ये काफ़ी तीन चार पाँच साल से।
तीन चार पाँच साल ज़्यादा हो गया।
दो ज़्यादा हो गया। हाँ बहुत दिन से बंद है ये आंटी बताएंगी बहुत दिन से बंद। काफ़ी।
अच्छा अच्छा जी जी माता जी कहिए, तो साफ सफाई नहीं करते हैं क्या यहाँ पे आकर के? ठीक चालू नहीं किया जा रहा है इसको, क्यों?
पता नहीं भैया हमका पता नहीं।
अच्छा,
क्यों बंद करी सुबह हमका कुछ पता नहीं है भैया। इस
आप लोग आप यहीं रहते हैं ग्रेटर कैलाश में?
हाँ।
पानी वानी कैसा आता है आप लोग के यहाँ? पीने पीने लायक पानी है?
नहीं पीने लायक तो आवत है भैया।
अच्छा, कि बोतल मंगा के पीते
हाँ। हम बोतल बेचे खातिर लायक पीछे बेचे के लिए मंगाए थे पिए खातिर आवत है।
हैं? अच्छा, पीने के लिए आता है पानी, है ना? मतलब पीने लायक पानी नहीं है ना?
हाँ।
तो मतलब एक तरफ आप कह रही है पीने का पानी है, अच्छा, और
नहीं बेचे वाला पानी मंगाई था और पिए खातिर। है।
ना नहीं तो मना कर रहे हैं भाई, मंगा, मंगाते हैं, साफ कह रही हैं। अच्छा, तो देखिए पानी का बोतल मंगाना पड़ रहा है। अच्छा, यहाँ जब बारिश वारिश आती है चाचा तो पानी भरता है कि नहीं?
ये निकल जाता है गटर साफ़ कर दिया उन्होंने।
अच्छा, कर दिया।
हाँ ये गटर साफ़ करा अभी इसका पटरा नहीं लगाया उन्होंने टूट गया। बाकी अभी कार के गए कुछ दिन पहले।
चलिए ये काम तो अच्छा हुआ है ना।
पंद्रह बीस दिन हुआ साफ़ करा उन्होंने महीना भर।
चलिए ठीक है, बढ़िया। तो आप देख सकते हैं थोड़ा पीने के पानी की समस्या है। वैसे अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि भाई साहब हमारे यहाँ पीने का पानी जो है बड़ा अद्भुत आता है, हालांकि अब वो दिख नहीं रहा है कि पीने का पानी कितना अद्भुत आता है। और ये गटर जो है ये साफ़ किया गया है और साफ़ होने के बाद यहाँ पर ढक्कन लगाना भूल गया, पंद्रह बीस दिन से ये ढक्कन यहाँ पर नहीं लगा हुआ है। तो सोचिए कि कल को अगर कोई दुर्घटना होगी तो उसकी जवाबदेही कौन देगा। बाकी आप क्या सोचते हैं ग्रेटर कैलाश के इस विधानसभा को लेकर के, आपके हिस्से की क्या राय है कि महीने के मतलब बारह तेरह सौ रुपये का पानी तो मंगाना ही पड़ रहा है पीने के लिए, और पूरी दिल्ली का यही हाल है जो मैं सड़कों पर उतर के देखता हूँ। आपके हिस्से की क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।